ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱯᱮᱲ ᱠᱤᱫᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ। ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱵᱷᱤᱲ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ। ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱫ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱵᱷᱤᱲᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ। ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ। ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ।
जय जोहार। आप देख सकते हैं कि जिला दुमका नवाडीह गांव का मामला है। यह वीडियो कामू ब्लॉग के channel पर एक दिन पहले Upload किया गया, जिसमें ये बताया गया कि नवाडीह गांव के एक लड़का को रात में सपना आया और वह बताया कि माता मरियम यहाँ प्रकट हुआ, जिसमें लोग माता मरियम की पूजा करने लगा और यह भी कह रहा था कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का मामला है। तो आप ये समझ सकते हैं कि ये किस तरह की षड्यंत्र रचे जा रहा है। आप सभी दर्शकों से ये निवेदन करता हूँ कि ये लोग आदिवासी को मूर्ख और धर्म के नाम पर उनके साथ मानसिक रूप से रोगी बना देता है। भोले भाला आदिवासी को ये समझ में नहीं आता है। यह घटना प्रमाणित नहीं हुआ है और ना कि प्रमाणित किया जा सकता है। यह अंधविश्वास है। ये लोग जो कि कह रहा था कि व्हाट्सएप में ये वीडियो वायरल हो गया था, तो आप समझ सकते हैं कि ये लोग भोले भाले आदिवासी को इस तरह से गुमराह किया जाता है और इस तरह का मार्गदर्शन दिखाया जाता है कि यही है सब चीज़। हम जानते हैं कि माता मरियम वो कहाँ पर जन्म ली थी, लेकिन उस देश में ऐसी कुछ घटना नहीं होता है। हालांकि इस भारत देश में उन आदिवासियों के एक छोटी सी गांव में ये घटना होती है। तो कहीं ना कहीं हमें समझना होगा और सभी आदिवासियों से यही विनती करता हूँ कि आप इस तरह के मामले को गंभीरता से ना लें और ये सब एक षड्यंत्र के तहत।